ओपो ने अपना एक और मिड रेंज स्मार्टफून फाइनली लॉंच कर दिया है जिसका नाम है ओपो A57 5G और इसी स्मार्टफून की सारे डीटेल में आपको इस वीडियो में देने वाला हूँ इसकी प्राइस क्या राकी गई इसमें आपको क्या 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 एक हुआ को नहीं मिलेगा इसमार्टफून को बात की जाए तो इसमें आपको 6.56 ऐश्यटि प्लस IPS LCD डिस्प्ले मिल जाती है जिसमें आपको 269 पिक्सल पर डेंसिटी देखने को सब्सक्रीब और 98 के इसमें आपको refresh rate मिल जाता है वहीं आगर A57 5G की performance की मैं बात करूँ तो इस smartphone में आपको performance के लिए processor मिल जाता है OctaCore का Mediated Dimensity 810 किसमें आपको processor मिल जाता है Color OS 12.1 देखने को मिलता है जो की Android 12 based है साथ इसमें आपको 6 और 8 GB की LPDDR4X की RAM मिल जाती है 128 GB की इसमें आपको UFS 2.2 की storage देखने को मिलेगी गाइस performance आपको इस smartphone में काफी अच्छा मिलने वाला है mid range smartphone के साब से जो इसकी price रखी गई है इसके साब से इसमें आपको performance काफी अच्छा मिल जाता है और अगर मैं इसके cameras की बात करूँ तो इसमें स्मार्टफून में आपको 13 MP का Dual Rare Camera setup मिल जाता है 13 MP के इसमें आपको primary camera देखने युक मिलेगा 37 MP इसमें आपको 2 MP का portrait camera मिल जाता है और अगर मैं इसकी बैटरी की बात करूँ तो इसमें आपको मिल जाती है यह 5000 mAh की बैटरी जो की 10W की Fast Charging सपोर्टेट है 5G स्मार्टफोन के साथ तो आपको इसमें केबल 10W की Fast Charging मिल रही है यह भी एक disappointing feature लागा मुझे इससे स्मार्टफोन का Oppo A57 5G स्मार्टफोन के सारे specifications तो मैंने आपको बता दिये अब मैं आपको इसकी price बता देता हूँ price बताने इस पहले मैं आपको इस स्मार्टफोन की 2-3 चीज़े बता देता हूँ कि guys इस स्मार्टफोन में आपको camera quality उपती कोई खास नहीं मिलने वाली अगर आप इस स्मार्टफोन को purchase करना चाते हो performance वाई तो आप इससी smartphone को purchase कर सकते हो बट अगर आपको सोच रहे हूँ कि आपको एक अच्छी camera वाला smartphone purchase करना है तो आपको इस smartphone को purchase करने की कोई ज़रुवत नहीं है इसमें आपको performance अच्छी मिल जाती है बट camera इसमें आपको कोई खास नहीं मिलेगा और अगर इसकी price की बात की जाए तो इसे अभी launch किया गया है केबल चायना में जिसमें इसकी price रखी गई है चाउदा सुन इंडियान वे यूएन इंडियन currency में अगर convert किया जाए तो करीब 17,000 रोपे के करीब इसकी price रखी गई है इस price में आपको 8 GB क्रेम और 108 GB की storage मिल जाती है देखते हैं इस smartphone इंडिया में कब तक launch होता है क्या इसकी price रहती है जो भी डीटेल नहीं मैं सारी डीटेल आपको बता दूँगा इसकी लिए चैनल को subscribe जरू कर लेना